आज हम आगे हैं नर्गिस दत रोड पाली हिल मुंबई महाराष्टा में और ये है अनिल अम्बानी का घर पाली हिल में इस्तित अनिल अम्बानी के 17 मंजिले घर का नाम है अबोर्ड अनिल अम्बानी एक शांदार घर में रहते हैं अनिल अम्मानी के घर में स्विमिंग पुल, जिम, हैली पैड, पार्किंग की जगए, अम्मानी के कार कलेक्शन को डिस्पले करने के लिए बड़ा लाउंच, एरिया जैसी सुविधाय मौजूद है अनिल अम्मानी के घर की बालकनी से सुरिय दे और सुरियास्त का काफिश शांदर नजारा दिखाई देता है परिवार के सदस्ट्यों को समुंदर का सांदर नजारा भी उनकी बालकनी से मिलता है अनिल अम्मानी का घर भारत के सबसे महंगे घरों में गिना जाता है अने लंबानी अपनी पत्नी टीना अंबानी और दो बेटे जै अनमोल अंबानी तथा जै अन्शुल अंबानी के साथ 1600 वर्ग फुट के आलिशान घर में रहते हैं अने लंबानी परिवार ने घर का नाम एबोड रखा है अबोड का मतलब वह स्थान जहां आप रहते हैं यह आलिशान बिल्डिंग गंगन चुम्बी है और इसके इंटीर पर कोरोडर रुपे खर्च किये गए हैं इसे एक विदेशी डेकोरेटर ने डिजैन किया है रिपोर्ट्स के अनुसार इमारत की उचाई करीब 66 मेटर है मीडिया रुपोर्ट के अनुसार अनिल अम्बानी ने मूल रूप से अपने घर की बिल्डिंग की उचाई 150 मेटर तक करने की योजना बनाई थी हाला कि निर्मान अधिकारियों ने इसे केवल 66 मेटर ही मंजूर किया था अनिल अम्बानी की शादी मशूर अभिनेतरी टेना मुनिम के साथ 1991 में हुई थी दोनों के दो बेटे हैं एक का नाम है जै अन्मोल अम्बानी और दूसरे का नाम है जै अन्शुल अम्बानी अनिल अम्बानी के बड़े बेटे जै अन्मोल अम्बानी का जन्म 12 दिसम्ब 1994 को हुआ था अनिल अम्बानी का लगजरी घर भारत के महंगे गरों में से एक है जिसकी कीमत 5.000 क्रोड रुपे है वहीं मुके संबानी का परिवार जिस घर में रहता है उसका नाम एंटीलिया है उसका वीडियो आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं एंटीलिया साल 2010 में बनकर तियार हुआ था फोब्स की 2018 की सूची के अनुसार अनिलंबानी के पास उस समय करीब 2.7 अरब अमेरिकी डॉलर मुल्य की संपत्ती थी लेकिन पिछले कुछ सालों में लगातर अनिलंबानी की कमपनी दिवालिया हुई है जिससे उनकी नेट वर्थ में भारी गिरावट आई है अब मुकेश अमबानी और अनिलंबानी के बीच संपत्ती का फासला काफी ज़्यादा हो गया है